बोचहा उपचुनाव के समाप्त होने के बाद गिनती के महज अब दो दिन बचे हैं। ऐसे में प्रत्याशियों का क्या कुछ समस्याएँ हो रही है, किस तरह से प्रत्याशी आखिर क्या कर रहे हैं। सोलह को बोचहा उपचुनाव का गिनती शहर के आरडीएस कॉलेज में होना है और ऐसे में अभी हम मौजूद है राजद के जो प्रत्याशी थे महागठबंधन से Amar Paswan, उनके आवास पर आखिर Amar Paswan भी हमारे साथ हैं। आखिर अब क्या लग रहा है और किस किस तरह की चिंताएँ हैं या चिंता है या किस तरह का माहौल है, क्या लग रहा है अब?
आ, सबसे पहले तो बाबा भीमराव अंबेडकर को 131वीं जयंती पे उनको सत सत नमन, श्रद्धापूर्व श्रद्धांजलि और तमाम हमारे जो उनमें विश्वास रखते हैं हमारे तमाम जनता, मैं उन्हीं को, उन सभी को धन्यवाद देता हूँ। और आज चुनाव ख़त्म हो गया और आपको दो दिन के बाद काउंटिंग है, तो पूरे के पूरे जनता में खुशी की लहर है। मौजूदा जो उन्होंने अपना मत दिया है Amar Paswan को लालटेन छाप पे, तो कहीं ना कहीं पूर्ण रूप से हर्ष की पूरी लहर है और जो कि आपको 16 तारीख को भी देखने को मिलेगा।
आज क्या लोग वहाँ डटे, आपके लोग जमे हुए हैं, ईवीएम बूथ, ईवीएम जहाँ रखा गया है आरडीएस कॉलेज, क्या लग रहा है, क्यों वहाँ पर लोगों को डट कर रखे हुए हैं?
देखिए, कहीं ना कहीं लोगों के बीच में जाने के बाद आ, ये ज़रूर महसूस होता था, पूर्व से भी महसूस होता था कि लोग जो अपना कीमती मत दे करके एक प्रत्याशी के प्रति उनकी जो सब सच्ची ईमानदारी निष्ठा रहती थी, तो उसके प्रति कहीं ना कहीं वो लोग आश्वस्त नहीं हो पाते थे कि हमारा जो मत है वो सही जगह पे गया कि नहीं गया। क्योंकि आज विकसित देशों में देखा जाए तो कहीं ना कहीं ईवीएम के माध्यम से चुनाव नहीं होता है, वहाँ पे भी पेपर के माध्यम से चुनाव होता है, बैलेट के माध्यम से चुनाव होता है। तो कहीं ना कहीं लोगों में असंतोष है यहाँ पे। और मैंने उस दिन जा कर के वहाँ पे इस, इससे पूर्व में भी कह चुका हूँ कि पारदर्शिता ज़रूरी है आपकी, और वहाँ पे ऐसा सिस्टम रखना चाहिए। वहाँ सीआरपीएफ है, वहाँ पे बहुत सारी प्रशासनिक व्यवस्था है, लेकिन ऐसा भी तो वहाँ व्यवस्था होना चाहिए कि गेट के बाहर प्रत्याशी का एक आदमी हो। जब प्रशासन उस चीज़ को कुछ छू नहीं रहा है या कुछ नहीं कर रहा है, तो हमारे भी आदमी वहाँ पे अगर मौजूद हों तो उसमें दिक्कत क्या है। वहाँ सीसीटीवी कैमरा लगा हुआ है, सब चीज़ निगरानी में है। होना चाहिए कि आ, आ, मतलब प्रत्याशियों के जो भी आ, वहाँ पे आ, लोग बैठे हुए हैं तो उन्हें उस जगह से बाहर रखा जाना चाहिए, उन्हें भी सामने रखा जाना चाहिए ताकि लोगों को पूर्ण रूप से पारदर्शिता पारदर्शिता पे विश्वास हो, जो कि उन्होंने मत दिया है वो सही जगह पे है और कोई इसमें चोरी की संभावना नहीं है।
आपको लग रहा था कि ईवीएम इधर हेर फेर हो सकता है, संभावना लगा जाता रहे।
जी देखिए, मैं सिर्फ और सिर्फ यही कहना चाहूँगा, पारदर्शिता होनी चाहिए। आप हमें मौजूद कीजिए, वहाँ पे हमारे लोगों को मौजूद कीजिए, प्रत्याशी के लोगों को वहाँ मौजूद कीजिए। पारदर्शिता अपने आप ही, जब आपको कोई निशान नहीं, कोई इसमें चोरी की बात नहीं है, तो हम लोग को वहाँ पे सामने मौजूद रहने दिया जाए। अंदर की तरफ वहाँ बाहर बेंच लगा हुआ है, वहाँ एक ही प्रत्याशी के एक वहाँ पे कार्यकर्ता अपने मौजूद रहेंगे।
अच्छा, क्या लग रहा है अब? टेंशन बढ़ी हुई है, समस्या क्या लग रहा है, कैसे चल रहा है जब तक गिनती नहीं हो जाता तब तक?
नहीं नहीं, बहुत अच्छा गया है चुनाव और हर वर्ग हर समाज के लोगों ने बढ़ चढ़ के इस उपचुनाव में कहा जाता है कि उपचुनाव में मत नहीं पड़ते हैं ज़्यादा, लेकिन इस भीषण गर्मी में भी लोगों ने पूर्ण रूप से साथ दिया और स्वर्गीय मुसाफिर पासवान जी की छवि और ईमानदारी कर्मठता के ऊपर भी लोगों ने पूर्ण रूप से वहाँ गए और Amar Paswan को वोट देने का, लालटेन छाप को वोट देने का और बहुत सारी जातीय समीकरण आपको टूटे हैं इसमें। तो मुझे पूर्ण रूप से विश्वास है और लोगों में भी काफ़ी उत्साह है और ये 16 तारीख को गिनती में आपको देखने को भी मिलेगा।
टेंशन वाली कोई बात?
जी ना, टेंशन वाली कोई बात नहीं है और पूर्ण रूप से आ, हम लोग विजय की ओर बढ़ रहे हैं और बस अब मार्जिन देखना है कि ज़्यादा से ज़्यादा कितने ज़्यादा बहुमत से हम लोग आते हैं।
Amar Paswan है राजद के महागठबंधन के प्रत्याशी थे। हालांकि तेरह प्रत्याशी की जो किस्मत है वो अभी भी ईवीएम में बंद है, वो 16 अप्रैल को खुलना है। बोचहा में जो उपचुनाव हुआ है, ये चुनाव तो हालांकि उपचुनाव थे लेकिन किसी खास चुनाव से कम नहीं थे, क्योंकि यहाँ विभिन्न दलों के दिग्गज लगातार चुनाव की कैंपेनिंग कर रहे थे, पंचायतों की खाक छान रहे थे। अब कौन कितना खाक छानने में, कितना पाँव जमाने में सफल हुए, वो 16 अप्रैल के नतीजा आने के बाद पता चलेगा। हालांकि हम दिखा रहे थे कि आखिर राजद प्रत्याशी भी आखिर किस तरह से इस गिनती से पहले आखिर उनके मन में क्या है और किस तरह की दुविधाएं हैं या नहीं, टेंशन उत्पन्न है कि नहीं, क्योंकि बहुत सारे जो लड़ने वाले प्रत्याशी हैं उन उन्हें किसी न किसी तरह की ये तक गिनती चुनाव मत मत जो दिया गया है उसकी ना हो जाती है। तो देखते रहे News4Nation, आगे भी बोचहा उपचुनाव के मतदान का मतगणना का अपडेट देते रहेंगे। धन्यवाद।